हेलो बच्चों, हमारा नेक्स्ट टॉपिक है abnormal molar mass. Abnormal molar mass क्या होगा कि जब भी किसी इलेक्ट्रोलाइट को, इलेक्ट्रोलाइट वो होते हैं जो वाटर के अंदर डालने पर अपने आयंस में ब्रेक हो जाते हैं, जैसे कि के सी एल होता है, तो जब ऐसे जैसे मैं उस, मैं उसको क्या है वाटर के अंदर डालूँगा तो के प्लस और सी एल माइनस में ब्रेक हो जाएगा। एन ए सी एल भी इलेक्ट्रोलाइट है, H two S O four भी इलेक्ट्रोलाइट है, एच सी एल, यानी सारे स्ट्रॉन्ग एसिड, सारे स्ट्रॉन्ग बेस, ठीक है, या फिर जो सॉल्ट होते हैं वो जनरली इलेक्ट्रोलाइट होते हैं। जनरली क्या होते हैं? इलेक्ट्रोलाइट। ऐसे ही हमारे पास क्या है, जब भी हम किसी इलेक्ट्रोलाइट को वाटर के अंदर डालेंगे, ठीक है, या किसी सूटेबल सॉल्वेंट के अंदर डालेंगे, तो या तो वो डिसोसिएट होगा या फिर वो एसोसिएट होगा। डिसोसिएट का मतलब या तो वो सिंगल है, दो में टूट जाएगा या तीन में टूट जाएगा, या फिर क्या है वो पहले से ही दो है तो वो जुड़कर एक बनाएँगे। यानी डिसोसिएट मतलब क्या है, टूटना, और एसोसिएट मतलब क्या होता है, जुड़ना, ठीक है। तो जब भी किसी इलेक्ट्रोलाइट को किसी सूटेबल सॉल्वेंट के अंदर डाला जाएगा तो या तो वो डिसोसिएट होगा या वो एसोसिएट होगा, जिससे क्या होगा, उसका molar mass या तो क्या होगा, डिक्रीज होगा, या उसका molar mass इंक्रीज होगा। ये जो नया molar mass आया ना, जो डिक्रीज या इंक्रीज वैल्यू आई है molar mass की, बस इसी को ही हम क्या बोलते हैं, abnormal molar mass बोलते हैं, राइट। फॉर एग्जाम्पल हम एग्जाम्पल ले लेते हैं, केस ऑफ डिसोसिएशन ले लेते हैं, और उसमें हम ले लेते हैं एग्जाम्पल एन ए एच का। हमारे पास एन ए एच है, यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड है। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड यहाँ पर एक सॉल्यूट का काम कर रहा है। किसका काम कर रहा है? सॉल्यूट का। तो ऐसे केस में हम जो सॉल्वेंट यूज करेंगे वाटर यूज करेंगे, क्योंकि हमें डिसोसिएशन दिखाना है। तो एन ए एच को जैसे ही वाटर के अंदर डालोगे वो डिसोसिएट हो जाएगा एन ए प्लस और ओ एच माइनस में, राइट। अब हम क्या करेंगे, हम ये देखेंगे बिफोर पार्टिकल, यानी एन ए एच के डिसोसिएट होने से पहले कितने पार्टिकल थे, एक पार्टिकल है। एन ए एच के डिसोसिएट होने के बाद कितने पार्टिकल आए, दो पार्टिकल। इसका मतलब क्या हुआ कि हमारी जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी होती है <clears throat> वो नंबर ऑफ पार्टिकल पर डिपेंड करती है, और जो, जो हमारी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी होती है वन अपॉन molar mass होती है, ठीक है। तो ये तो फार्मूले हैं दोनों, वैसे ही आपको ध्यान रखने हैं, लेकिन हम बात कर रहे थे abnormal molar mass की। तो इसका जो नया molar mass आएगा वो एक्चुअल molar mass जितना होगा ना उसका डिवाइड बाई टू हो जाएगा, मतलब जितने भी ये पार्टिकल में डिवाइड हुआ है। अब इसका एक्चुअल molar mass फोर्टी होता है, ठीक है। अब ये क्या है, पहले ये एक पार्टिकल था, बाद में दो पार्टिकल हो गया, इसका मतलब क्या हो गया, इसका जो molar mass है, जो भी इसका एक्चुअल molar mass होगा उसमें हम टू से डिवाइड कर देंगे, तो इसका abnormal molar mass आ जाएगा हमारा ट्वेंटी ग्राम पर मोल, राइट। तो ये तो हमारा हो गया डिसोसिएशन का केस। डिसोसिएशन में हमेशा ध्यान रखना जो हमारा molar mass है किसी कंपाउंड का वो घट जाता है। <clears throat> कितना घटता है वो डिपेंडिंग ऑन द वो कितने पार्टिकल में डिसोसिएट हो रहा है। अब आता है case of association. Case of association में क्या होता है, हमें कोई नॉन एक्वस सॉल्वेंट लाइक जैसे बेंजीन या सी सी एल फोर यूज़ करना होता है, ठीक है। जैसे हमारे पास क्या है, बेंजोइक एसिड है। अब बेंजोइक एसिड को पानी में डालोगे तो डिसोसिएट होगा, लेकिन जब उसे आप बेंजीन वगैरह में डालोगे या फिर सी सी एल फोर में डालोगे तो फिर वो एसोसिएट होगा। एसोसिएट का मतलब है कि पहले वो दो मॉलिक्यूल्स थे, आ रहा है, लेकिन जैसे ही बेंजीन में डाले तो वो कितने मॉलिक्यूल्स में टूट, ये एक पूरा का पूरा मॉलिक्यूल हाइड्रोजन से बॉन्डेड हो गया और एक, एक ही मॉलिक्यूल की तरह बिहेव करने लगा, राइट। यहाँ पे चेक कर सकते हो, जैसे C S three C double H, ये तो एसिटिक एसिड है। इसी प्रकार से हमारा क्या है, बेंजोइक एसिड भी होगा। एसिटिक एसिड का पहले दो मॉलिक्यूल्स थे, बाद में वो एक मॉलिक्यूल। अब वो एक मॉलिक्यूल ऐसे कैसे हो जाएगा कि ये जो सी एस थ्री उसको ऐसे हम लिख सकते हैं सी डबल बॉन्ड ओ और ओ एच, और इसको ऐसे लिख सकते हैं सी डबल बॉन्ड ओ और ओ एच। तो यहाँ से क्या होगा, ये एच और ये जो ओ है ये आपस में हाइड्रोजन बॉन्डिंग द्वारा, हाइड्रोजन बॉन्डिंग द्वारा जुड़ जाएंगे, और ये जो हमारा क्या है एच है और ये जो ओ है ये हमारा हाइड्रोजन बॉन्डिंग द्वारा जुड़ जाएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से ये एसोसिएशन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एसोसिएशन। तो यहाँ पर हमारा क्या हुआ, एसोसिएशन हुआ, यानी पहले पार्टिकल दो थे, अब पार्टिकल हमारा एक आ गया। अब हम इसमें क्या देखेंगे, इसमें देखेंगे हम कि वही बात है कि जो हमारी सीपी होती है वो वन अपॉन molar mass होती है और सीपी जो होती है वो number of particle of solute होती है, ठीक है। अब हमारा न्यू molar mass क्या हो जाएगा बेंजोइक एसिड का, जो एक्चुअल molar mass है उससे दुगना हो जाएगा, क्योंकि अब दो मॉलिक्यूल एक मॉलिक्यूल की तरह बिहेव करते हैं तो उनका मास भी क्या है अब डबल हो जाएगा। पहले उसका मास 122 था, अब मल्टीप्लाई बाई टू से कर दी तो वो मास आ गया हमारा 244 ग्राम पर मोल। अब ये इसका क्या हो गया, abnormal molar mass. वहाँ पर हमारा एन ए एच का molar mass था, क्योंकि यहाँ पर एसोसिएशन हुआ है तो molar mass डबल हो गया, वहाँ पर डिसोसिएशन हुआ है molar mass क्या हो गया, आधा हो गया था, राइट। तो abnormal molar mass तो ये हो गया। अब abnormal molar mass में सी बी एस ई में क्या आता है, एक तो डेफिनेशन आती है भाई what is abnormal molar mass, explain with example. यदि कोई एग्जाम्पल है आपके पास, मैंने दो एग्जाम्पल बताए हैं, आप एक एग्जाम्पल से एक्सप्लेन कर सकते हो। और यदि नॉर्मली पूछा है abnormal molar mass तो आप डेफिनेशन लिख कर भी छोड़ सकते हो, वो आपको उसमें आपको एक नंबर मिलेगा, राइट। अब इस एबनॉर्मल प्रॉपर्टी है या abnormal molar mass को क्या है, एक फैक्टर से डिनोट किया जाता है। इसके मैग्नीट्यूड को हम एक फैक्टर से डिनोट करते हैं या उससे निकालते हैं, उसको बोलते हैं हम क्या, वेंट ऑफ फैक्टर। और वेंट ऑफ फैक्टर क्या होता है हमारा, इसे डिनोट करते हैं हम आई से, राइट। तो it denoted by आई। ये होता क्या है, it gives the form, formation for the extent, if it gives The information, ये it gives the sorry it gives the information for the extent of dissociation and association of any solute in solvent. मतलब क्या है, ये जो abnormal molar mass है, राइट, यानी ये वांट हॉफ फैक्टर जो है, ये हमको क्या है, ये हमें ये बताता है कि हमारा कोई भी जो भी हमारा सॉल्यूट है वो आपने जो वाटर के अंदर डाला है या किसी भी सॉल्यूट के अंदर डाला है, वो कितना डिसोसिएट हुआ है या कितना एसोसिएट हुआ है, आ रहा है, वो उसके बारे में बताता है। तो इसे हम क्या है, वेंट हॉफ फैक्टर या आई कह सकते हैं। अब आई की बहुत सारी डेफिनेशन हो सकती है। जैसे एक आई की डेफिनेशन है कि ये रेशियो होता है नॉर्मल molar mass बटे abnormal molar mass, यानी आई क्या हो जाएगा, normal molar mass upon abnormal molar mass. जैसे इसमें मैं आई की वैल्यू निकालना चाहूँ तो नॉर्मल molar mass हमारा 122 है और abnormal मेरा 244 है, तो 122 बटे 244 हो जाएगा। तो मेरा जो आई आ जाएगा वो 0.5 आ जाएगा, क्योंकि वन अपॉइंट टू हो जाएगा, वन अपॉइंट टू मतलब 0.5, आई की वैल्यू वन बाई टू आएगी यहाँ पर, ठीक है। और यदि मैं पिछले वाले में देखूँ तो नॉर्मल molar mass मेरा 40 था और abnormal मेरा 20 आया था एन ए एच के केस में, तो बीस दूनी चालीस, उसमें क्या आ जाएगा, आई की वैल्यू टू आ जाएगी, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या बता रहा है उसने कित-, कितना डिसोसिएट हुआ या कितना एसोसिएट हुआ आ रहा है, तो आई की वैल्यू ऐसे निकाल सकते हैं। दूसरे केस में क्या है, हमारे पास आई की वैल्यू आप ऐसे भी निकाल सकते हैं कि observed colligative property upon calculated colligative property, right. Observed colligative property या कैलकुलेटेड, कैलकुलेटेड में आप उसे कैलकुलेट करेंगे, ऑब्जर्व्ड आपको गिवन हो सकती है, राइट। या सबसे इंपॉर्टेंट जो फॉर्मूला है वो ये है आई का कि total number of moles of particle after dissociation और association upon total number of moles of particle before dissociation और एसोसिएशन। जैसे अभी आपने देखा एन ए एच के केस में कि आफ्टर डिसोसिएशन तो दो पार्टिकल आए थे और बिफोर डिसोसिएशन एक पार्टिकल था, तो टू अपॉन वन इसका मतलब है आई की वैल्यू टू आ गई। आई की वैल्यू कितनी आ गई, टू, ठीक है। तो आई हमें ये बताता है कि कितना हमारा क्या है सबस्टांस डिसोसिएट हुआ है या फिर कितना हमारा एसोसिएट हुआ है, उसे वांट हॉफ फैक्टर से ही हम क्या करते हैं, डिनोट करते हैं। या इसके केस में देख लो आप, बेंजोइक एसिड के केस में जो हमारा total number of particle after dissociation है वो तो आया था वन आ रहा है, और पहले कितने थे दो, तो वन अपॉइंट टू मतलब कितना आ गया जीरो पॉइंट फाइव, कितना आ गया जीरो पॉइंट फाइव, वही हमारा यहाँ पर आया था, आई की वैल्यू वही हमारी यहाँ पर आई है। इसका मतलब क्या है, जो आई है वो हमें इन्फॉर्मेशन देती है कि कितना हमारा सबस्टांस डिसोसिएट हुआ है, कितना एसोसिएट हुआ, हुआ है, ठीक है। और वेंट हॉफ फैक्टर जो आई वाला फैक्टर है ना, वो कब उन न्यूमेरिकल्स के अंदर ही अप्लाई किया जाएगा जिन न्यूमेरिकल्स के अंदर क्या है कोई इलेक्ट्रोलाइट आपने यूज किया, क्या क्या यूज किया हो, इलेक्ट्रोलाइट। अब हमारा क्या है जो वांट हॉफ फैक्टर है जिसको आई बोलते हो। अब हमारे जितनी भी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी पढ़नी पढ़ी है हमने, क्योंकि हम कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी में हमें सॉल्यूट डालना होता है सॉल्वेंट में, और अब की बार हमें क्योंकि आई वाला फैक्टर है तो हमारे पास कोई जब सॉल्यूट डालेंगे वो कोई इलेक्ट्रोलाइट होगा। इलेक्ट्रोलाइट का मतलब वो अपने आयंस में टूटेगा, और आयंस में टूटेगा तो पहले उसके पार्टिकल कुछ और होते हैं और पानी में डालने पर कुछ और हो जाते हैं, यानी सॉल्वेंट में डालने पर उसके पार्टिकल का नंबर कुछ और हो जाता है। तो हमारा जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है उनकी वैल्यू भी चेंज होगी। जब चेंज आएगी तो फिर मुझे आई वाले फैक्टर की मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी। तो जितने भी हमारे पास क्या है, चाहे हमारी आर एल वी पी हो, चाहे एलिवेशन और बॉइलिंग पॉइंट हो, चाहे हमारा डिप्रेशन एंड फ्रीजिंग पॉइंट वाला फार्मूला हो, चाहे फिर हमारा ऑस्मोटिक प्रेशर वाला फार्मूला हो, हम सब फार्मूला के अंदर आई की मल्टीप्लाई कर लेंगे, क्योंकि आई की मल्टीप्लाई करने से हमारे पास एग्जैक्ट वैल्यू आ जाएगी। नहीं तो पहले कुछ और, क्योंकि पार्टिकल का नंबर चेंज हो रहा है ना अंदर जाकर और बाहर, पहले वो अंदर कुछ और पार्टिकल हैं, अंदर जब जैसे एन एच को बाहर यदि बाहर है तो एक पार्टिकल है, अंदर डाला तो दो पार्टिकल हो गए, तो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी की वैल्यू चेंज होगी। चेंज होगी तो इसका मतलब है हमें क्या है उस चेंज की मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी कि कितना चेंज हुआ है, ठीक है। तो वो हमें फिर एग्जैक्ट वैल्यू देगा, ठीक है, हमारे कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज़ की। इसलिए आपको क्या है आई को अच्छे से पढ़ना है। अब इसमें ये भी क्वेश्चन आता है, पहला क्वेश्चन तो यही आ गया एक नंबर में भाई, Abnormal molar mass क्या होता है, डेफिनेशन लिख देंगे। दूसरा ये भी क्वेश्चन आता है कि वेंट ऑफ फैक्टर क्या है। सीबीएसई में कई बार क्वेश्चन आया है एक नंबर में वेंट ऑफ फैक्टर आई क्या है। तो आई एक रेशियो है नॉर्मल molar mass का या अपॉन abnormal molar mass, ऐसे बता दीजिए, या total number of moles moles of particle after dissociation और association upon total number of moles of particle before dissociation association, ऐसे बता दीजिए आप, ठीक है। या आई हमें इन्फॉर्मेशन देता है एक्सटेंट ऑफ डिसोसिएशन और एसोसिएशन की, ऐसे बता दीजिए। आप किसी भी डेफिनेशन को लिखोगे आपको पूरे नंबर मिलेंगे, लेकिन ये फार्मूला ध्यान रखना, ये फार्मूला तब अप्लाई होंगे जब हमारा किसी न्यूमेरिकल में कोई इलेक्ट्रोलाइट दिया हो, नहीं तो हमारा क्या है ये फार्मूले कोई भी अप्लाई नहीं होंगे, ठीक है। ये हमको ध्यान रखना है, राइट। हमारे पास नेक्स्ट टॉपिक है, इसी टॉपिक से रिलेटेड है ये भी next, calculation of degree of dissociation. देखो डिग्री ऑफ डिसोसिएशन का मतलब क्या होता है। डिग्री ऑफ डिसोसिएशन को सबसे पहले तो अल्फा से डिनोट करते हैं, और डिग्री ऑफ डिसोसिएशन का मतलब होता है कि यदि हमारे पास कोई ऐसा इलेक्ट्रोलाइट है जो पानी में डालने पर कंप्लीट डिसोसिएट ना हुआ हो, पूरा का पूरा क्या है अपने आयंस में ब्रेक ना हुआ हो, कम इनकम्प्लीटली ब्रेक हुआ हो या पार्शियली ब्रेक हुआ हो, ठीक है, तब उस केस में हमें डिग्री ऑफ डिसोसिएशन निकालनी पड़ती है। हमें ये देखना, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन एक्चुअल में एक रेशियो होता है। क्या होता है? रेशियो, कि डिग्री ऑफ डिसोसिएशन यानी alpha equal to number of mole dissociated upon total number of moles. मान लीजिए हमारे पास एसिटिक एसिड है और उसके हमारे पास सौ मोल्स थे, राइट। हमने उसको किस में डाला, वाटर के अंदर डाला और उसमें से क्या है, पचास मोल डिसोसिएट हो गए, ठीक है। तो डिसोसिएट कितने हुए, पचास, कितने थे, ट्वेंटी, वो कितने थे, हंड्रेड, तो फिफ्टी अपॉन हंड्रेड कितना हो जाएगा, वन बाई टू, यानी वो उसका केवल फिफ्टी परसेंट डिसोसिएशन हुआ है। तो ये जो फिफ्टी परसेंट आया ना, ये जो फिफ्टी आया, यदि मल्टीप्लाई हंड्रेड से कर देंगे तो फिफ्टी आ जाएगा, ठीक है। तो फिफ्टी परसेंट जो डिसोसिएट डिसोसिएशन आया है, जीरो पॉइंट फाइव जो आया है, आ रहा है, ये जो डिसोसिएशन हमारा आया है, ठीक है, इसी को हम क्या बोल देंगे, अल्फा बोलेंगे, यानी डिग्री ऑफ डिसोसिएशन बोलेंगे। एक बार फिर समझ लो कि यदि हमारे पास एसिटिक एसिड के सौ मोल हैं और उसको पानी में डाला, उसमें से केवल पचास मोल ही डिसोसिएट हुए हैं अपने आयंस में, तो हमारे पास टोटल मोल डिसोसिएट जो हुए हैं वो पचास हैं, पहले कितने थे सौ। तो अल्फ़ा क्या होती है, total number of mole dissociated number of mole dissociated upon total number of moles, तो फिफ्टी अपॉन हंड्रेड कर देंगे तो मेरा जीरो पॉइंट फाइव आ जाएगा, राइट। तो जीरो पॉइंट फाइव में यदि हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दी तो परसेंटेज डिसोसिएशन आ जाएगा, तो उसे ये आ गया हमारा अभी फिफ्टी परसेंट वो डिसोसिएट हुआ है, राइट। इसे बोलते हैं डिग्री ऑफ डिसोसिएशन। यानी ये जो वर्ड है ना, ये तब यूज किया जाता है जब हमारा इलेक्ट्रोलाइट जो हम यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, वो क्या हो, वीक इलेक्ट्रोलाइट हो। क्या हो, weak electrolyte. Note degree of dissociation calculated in case of weak electrolyte. For example acetic acid है, बेंजोइक एसिड है, जब पानी में डाले जाते हैं तो क्या है, दे डिसोसिएट पार्शियल, ये पूरी तरीके से डिसोसिएट नहीं होते। अब क्या होता है, अब number of particles, number of particle, हमारे पास एक इक्वेशन है, एसिटिक एसिड है, उस पानी में डाला और C S three C double O minus और एच प्लस में वो ब्रेक हो गया, राइट। यदि वो इस प्रकार से ब्रेक हुआ है तो number of particle before dissociation कितने हैं, एक है, ठीक है ना। Number of particle before dissociation एक है, अभी डिसोसिएट हुआ नहीं है तो ये भी जीरो, ये भी जीरो। अब इसमें से मैं मान लूँगा कि कुछ मोल डिसोसिएट हो गई और वो अल्फा मोल डिसोसिएट हो गया, एज्यूम कर लो, तो वन माइनस अल्फा हो गया, राइट। तो वन माइनस अल्फा, फिर ये जितना यहाँ से मान लीजिए एक मोल निकला तो ये, ये भी अल्फा बनेगा, ये भी अल्फा बनेगा, क्योंकि इसका भी एक मोल है, इसका भी एक मोल है। तो नाव क्या करेंगे हम, आई वाला फॉर्मूला लगा देंगे। आई हमारा क्या था, number of moles of particle after dissociation और एसोसिएशन। नंबर ऑफ मोल्स कितने हैं, one minus alpha plus alpha और प्लस अल्फा अपॉन वन कर देंगे, तो I equal to हो जाएगा हमारा one plus alpha upon one. तो आई की वैल्यू क्या है, ध्यान रखना, ये फॉर्मूला है, ठीक है ना, और कुछ नहीं है। यहाँ से यहाँ तक क्या है, हम इस चीज़ को जो पढ़ रहे हैं ना, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन को, वो हम क्या है, इस आई की वैल्यू निकालने के लिए पढ़ रहे हैं कि भाई आई की वैल्यू जब हमारा कोई वीक इलेक्ट्रोलाइट हो और उसका डिसोसिएशन हो रहा हो तब कैसे निकालोगे, तो अब इस, अब इस फॉर्मूले से निकालोगे, I equal to one plus alpha करके, या alpha equal to one minus I minus one करके आ रहा है। ये both the formula are important used in the numerical in case of dissociation only, ये डिसोसिएशन में यूज किए जाएंगे दोनों फॉर्मूले। एक तो आप बात ये आपको ध्यान रखनी है, ठीक है।
अब यदि हमारा डिसोसिएशन जिसका हो रहा है वो हमारा कोई एसिड है तो उसके लिए डिसोसिएशन कांस्टेंट यानी के ए भी निकाला जा सकता है, क्योंकि अल्फ़ा और के में एक रिलेशन होता है। तो हमने मान लिया कि हमारे पास क्या है, कोई एसिड है, वो पानी में डाला, वो इस प्रकार से डिसोसिएट हुआ, ठीक है। अब इक्विलिब्रियम से पहले उसकी कंसंट्रेशन सी थी, ये जीरो, ये भी जीरो। अब उसमें से एट इक्विलिब्रियम पे उसमें से सी अल्फ़ा मोल निकल गए, तो ये भी सी अल्फ़ा बने, ये भी सी अल्फ़ा बने। तो यहाँ से के जो होगा वो प्रोडक्ट के, प्रोडक्ट की जो कंसंट्रेशन है, ठीक है ना, उनका प्रोडक्ट होगा अपॉन जो रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन है। प्रोडक्ट की concentration C alpha into C alpha upon C minus C alpha, right. यहाँ से हम के ए निकाल लेंगे। के ए क्या हो जाएगा, सी अल्फ़ा और सी अल्फ़ा की multiply C C square alpha square, और सी का कॉमन ले लिया तो वन माइनस अल्फ़ा, सी से सी कट गया तो C alpha square upon one minus alpha. ये इंपॉर्टेंट फार्मूला है, जहाँ पर हमें के निकालना हो ये फार्मूला हमें अप्लाई करना होगा, ठीक है। ये फार्मूला तब लगाया जाता है जब हमारा अल्फ़ा बहुत ज़्यादा होता है, जब अल्फ़ा ज़्यादा होता है तब यह फार्मूला भी अप्लाई होगा। और जब अल्फ़ा हमारा क्या है बहुत कम है तो वन माइनस अल्फ़ा को हम नेगलेक्ट कर देते हैं, उसे वन के बराबर मान लेते हैं, तो के हमारा सी अल्फ़ा स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ से अल्फ़ा की वैल्यू निकाली जाती है रूट के अपॉन सी, जहाँ पर सी मोलैरिटी है। मोलैरिटी मतलब कंसंट्रेशन, जहाँ पर जो, जो भी आपके पास न्यूमेरिकल वैल्यू में मोल पर लीटर दे रखा हो, इसका मतलब आपको सी दे रखी है। ये तो था हमारा डिग्री ऑफ डिसोसिएशन का केस। उसमें एक तो आपको क्या निकालनी है, एक तो आई, आई का और अल्फ़ा का रिलेशन निकालना है, राइट। वो मैंने आपको बता दिया है, जो आई होता है वो वन प्लस अल्फ़ा होता है और जो अल्फ़ा होता है वो आई माइनस वन होता है, राइट। एक तो ये फार्मूला आपको ध्यान रखना है। अब कैलकुलेट डिग्री ऑफ एसोसिएशन। अब क्योंकि इसमें क्या होता है, वीक के केस में एसोसिएशन भी होता है, ठीक है ना। एसोसिएशन भी इसमें क्या है, कभी कभी कंप्लीट नहीं हो पाता कि पूरा का पूरा मॉलिक्यूल ही एसोसिएट हो गया। तो ऐसे केस में क्या है, बिफोर पार्टिकल एक है, आफ्टर पार्टिकल जीरो है। नंबर ऑफ पार्टिकल बिफोर आ रहा है जी वन और फिर जीरो है। उसके बाद आफ्टर देखेंगे तो इसमें से वन माइनस अल्फ़ा पार्टिकल क्या हो गए हैं, एसोसिएट हुए हैं, तो ये हो जाएगा हमारा alpha by two. One minus alpha करेंगे, यहाँ से क्या हो जाएगा अल्फ़ा बाई टू, क्योंकि पहले दो मॉलिक्यूल्स थे और फिर कितने बने हमारे, एक बन गया। तो टोटल मॉलिक्यूल्स यानी one minus alpha plus one alpha by two upon one. तो यहाँ से आई की वैल्यू जो आ जाएगी वो one minus alpha by two आ जाएगी। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट फार्मूला है। आई की वैल्यू क्या है, एसोसिएशन के केस में one minus alpha by two होती है, ठीक है ना। और यहाँ से alpha by two equal to one minus I और alpha equal to two one minus I, यानी एक तो आपको ये formula I equal to one minus alpha by two और एक आपको ये formula alpha equal to two और वन माइनस आई। ये दोनों फार्मूले इतने इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है, कि इन पे बेस्ड क्या है, कुछ न्यूमेरिकल्स आते हैं जहाँ पर हमें आई की और अल्फ़ा की वैल्यू निकालनी होती है, राइट। और वहाँ पर ये फार्मूले ज़रूर ही आपको अप्लाई करने पड़ेंगे, ठीक है।
तो आपको एक तो ये ध्यान रखना है इसमें कि भाई एक abnormal molar mass क्या होता है और वेंट हॉफ फैक्टर के जितने भी फॉर्मूले हैं वो सबको याद रखना है, चाहे observed colligative property upon calculated property हो या फिर normal molar mass upon abnormal molar mass हो या फिर number of particle, number of moles of particle before dissociation और एसोसिएशन या number of particle after dissociation association हो, आपको पूरा का पूरा याद रखना है। अल्फा और के में रिलेशन ध्यान रखना है और के का ये, ये फॉर्मूला ध्यान रखना है, C alpha square upon one minus alpha. ये जो फॉर्मूले हैं ये होंगे, होंगे कब याद, जब हमारा डिसोसिएशन हो और डिसोसिएशन भी कैसा हुआ हो, पार्शियली हुआ हो, राइट। यानी हम वीक इलेक्ट्रोलाइट के केस में क्या है, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन यानी अल्फा वाली टर्म तब यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। हम abnormal molar mass या वेंट हॉफ फैक्टर से संबंधित कुछ न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हमारा एग्जाम्पल 2.12 है। एनसीईआरटी का एग्जाम्पल 2.12 आप देख सकते हो। You have to open your notebook, अपनी नोटबुक खोलो और उससे आप अपना न्यूमेरिकल देख सकते हो। सबसे पहले आप इस न्यूमेरिकल को पढ़िए। इस न्यूमेरिकल में कह रहा है 2 ग्राम ऑफ बेंजोइक एसिड, यानी 2 ग्राम बेंजोइक एसिड है, formula C six H five C double H. Actually में फार्मूला इसलिए दिया होता है जिससे हम molar mass निकाल सकें। Dissolve in 25 gram of benzene, so a depression in freezing point equal to 1.62 K. Molar depression constant for benzene is 4.9 Kelvin kilogram per mole. What is the percentage association of acid if it form dimer in the solution? देखो एसोसिएशन कह रहा है उसने, एसोसिएशन और डायमर का मतलब क्या होता है कि एक मॉलिक्यूल जो पहले से अलग-अलग दो मॉलिक्यूल्स थे वो जुड़कर एक हो गई, तो उसने उन, उसको बोला जाता है डायमराइजेशन। जैसे कि पीछे देखा था जब मैं बता रहा था आपको एनसीईआरटी के अंदर जो गिवन है आपके पास, अ, एसिटिक एसिड ने हाइड्रो, दो एसिटिक एसिड आपस में हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़ गए थे, वहाँ डाइमर बना था। डाइमर का मतलब है दो मॉलिक्यूल्स का एसोसिएशन। अब इसका सॉल्यूशन करना है। सॉल्यूशन में देखो सबसे पहले हमें 2 ग्राम दे रखा है बेंजोइक एसिड, मतलब सॉल्यूट की अमाउंट मुझे 2 ग्राम दे रखी है, ठीक है ना। और 25 ग्राम बेंजीन में डिजॉल्व किया ना, यानी डब्ल्यू वन हमें 25 ग्राम दे, दे रखा है, राइट, कोई दिक्कत तो नहीं है। अब डेल्टा टी एफ वो भी हमें दे रखा है कि डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट कितना है, 1.62 आ रहा है, डेल्टा टी एफ बोलते हैं डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट को। और के एफ भी हमें दे रखा है 4.9 केल्विन किलोग्राम पर मोल, यानी मोलर डिप्रेशन कांस्टेंट भी। अब हम यहाँ से क्या है अपना अप्लाई करते हैं डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट का फॉर्मूला। तो K F into W two into one thousand upon M two into W one. यहाँ से क्या है मैं एम टू निकालना है, तो क्योंकि मुझे सब कुछ दे रखा है मैं एम टू निकाल लूँगा। तो मेरा एम टू आ गया two forty one point nine eight gram per mole. जब मैं इसको कैलकुलेट करूँगा तो मेरा molar mass आ जाएगा। ये आया abnormal molar mass. क्या आया हमारा abnormal molar mass, जो बेंजोइक एसिड को डालने पर, अ, बेंजीन में, ठीक है ना, जो उसके मास में चेंज आया वो आ गया मेरे पास abnormal molar mass. अब क्योंकि नॉर्मल molar mass तो फॉर्मूले से निकाला जाता है, तो यहाँ से आई, आई निकाल लेंगे। आई आ गया normal molar mass upon abnormal molar mass. तो मेरा आई कितना आया इसके अंदर 0.504, इतना मेरा आई आ गया, ठीक है, इतना मेरा आई आ गया। तो यहाँ से मुझे डिग्री ऑफ एसोसिएशन निकालनी है, यानी मुझे अल्फ़ा निकालनी है। और अल्फ़ा के लिए मैंने एसोसिएशन में अभी आपको एक फार्मूला बताया, two alpha equal to two और ब्रैकेट में वन माइनस आई। तो अल्फ़ा इक्वल टू टू और वन माइनस आई मैं अभी पीछे से निकाल के लाया हूँ, वैल्यू पुट कर देंगे तो मेरा पास अल्फ़ा आ गया। अल्फ़ा का मतलब है कि वो इतने परसेंट एसोसिएट हो चुका है, और इसमें मल्टीप्लाई यदि मैं हंड्रेड की कर दूँ तो ninety nine point two percent, यानी लगभग क्या है वो ninety nine point two percent associate हो चुका है। एसोसिएट का मतलब है जब उसको बेंजीन में डाला ना बेंजोइक एसिड को, तो उसके ninety nine point two percent associate होकर क्या है और उस उन्होंने डायमर बना लिया। क्या बना लिया? डायमर। तो देखो इस क्वेश्चन में क्या था, इस क्वेश्चन में क्वेश्चन में था हमारा कि भाई दो ग्राम बेंजोइक एसिड को 25 ग्राम बेंजीन में डाला तो डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट आया, उसका मोलर डिप्रेशन कांस्टेंट आप परसेंटेज एसोसिएशन निकालो। परसेंटेज एसोसिएशन का मतलब है आपको अल्फ़ा निकालनी है, या परसेंटेज डिसोसिएशन, फिर भी आपको क्या निकालनी है, अल्फ़ा ही निकालनी है। अब क्योंकि इसमें एसोसिएशन हो रहा है तो इसमें अल्फ़ा निकालना पड़ेगा मुझे, राइट, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया। सबसे पहले हमने abnormal molar mass निकाला, फिर उसको आई निकाला, फिर आई, फिर जो एसोसिएशन आई और अल्फ़ा का रिलेशन है उसमें वैल्यू पुट कर दी और आंसर आ गया हमारा, राइट। अब हम कोई दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर है two point one three. Two point one three है कि भाई zero point six M L acetic acid है जिसकी डेंसिटी है कितनी, one point zero six gram per M L, मतलब वॉल्यूम दे रखा है, डेंसिटी दे रखी है। तो जब वॉल्यूम दे रखा हो और डेंसिटी दे रखी हो तो मास निकाल लेते हैं। तो मास आ गया zero point six three six, मतलब डब्ल्यू टू आ गया। उसमें पहले वाले में दे रखा था डायरेक्टली, इसमें हमें इनडायरेक्टली डेंसिटी और वॉल्यूम दे रखे हैं, तो मल्टीप्लाई करके हमने क्या है डब्ल्यू टू निकाल लिया। एक लीटर वाटर में डिजोल्व किया तो डब्ल्यू वन भी आ गया हमारे पास एक लीटर, ठीक है। Depression in freezing point observe for this strength was इतना, डेल्टा टी एफ भी आ गया क्योंकि फ्रीजिंग पॉइंट पूछ रहा है तो, ठीक है। Calculate van't Hoff factor I, एक तो आई कैलकुलेट करना है और एक हमें dissociation constant of acid calculate करना है। तो यदि हमें आई कैलकुलेट करना है, ठीक है, तो क्योंकि सबसे पहले क्या है हमें ये सब कुछ दे रखा है, एम एल में ही सब मास लीटर सब कुछ दे रखा है, तो यहाँ से डब्ल्यू टू निकाल लिया, फिर मोलैरिटी का फॉर्मूला लगा दो, W two upon M two into W one. तो डब्ल्यू टू मुझे zero point six seven three और इसका जो मास आ जाएगा वो साठ आ जाएगा, और एक लीटर पानी में है तो मेरे पास आ जाएगा एक लीटर पानी का मतलब है उसे हम एक किलोग्राम पानी भी कह सकते हैं। यहाँ से मोलैलिटी निकाल ली, तो मोलैलिटी आपने निकाल ली कितनी, zero point zero one zero six mole per kilogram, यहाँ से मोलैलिटी आ गई। के एफ मेरे पास है, के एफ और मोलैलिटी की डिवाइड मल्टीप्लाई करके तो डेल्टा टी एफ आ जाता है, तो डेल्टा टी एफ मेरा इतना आ गया, यानी जो हमारा यहाँ पर कैलकुलेटेड जो बॉइलिंग वो आया ना हमारे पास फ्रीजिंग पॉइंट, वो इतना आया। ऑब्जर्व हमें दे रखा है, ऑब्जर्व हमें दे रखा है कि इतना जो है हमारे पास ऑब्जर्व फ्रीजिंग पॉइंट वो हमारा इतना है। तो ऑब्जर्व हमें दे रखा है, कैलकुलेटेड मैं निकाल के लाया हूँ। ऑब्जर्व में कैलकुलेटेड का क्या करोगे, डिवाइड कर दोगे तो मेरे पास आई की वैल्यू आ जाएगी। किसकी वैल्यू आ जाएगी, आई की। और जब आई की वैल्यू आ जाएगी, आई की वैल्यू आ जाएगी तो यहाँ पर डिग्री ऑफ डिसोसिएशन, क्योंकि डिसोसिएशन हो रहा है तो यहाँ पर फार्मूला मैंने बताया आई माइनस वन अल्फा का formula, alpha equal to one point zero four one minus one, तो मेरे पास अल्फा आ गया zero point zero four one. Dissociation constant के मुझे निकालना है, तो ये होता है C square alpha square C one minus alpha. तो सी भी सी दे रखा है हमारा, जो मो जो हम मोलैलिटी निकाल के लाए हैं वो सी है, तो दोनों की मल्टीप्लाई दो बार कर देंगे, ठीक है ना। उसके बाद अल्फ़ा की मल्टीप्लाई कर देंगे, दोनों को करके नीचे कंसंट्रेशन है वन माइनस ये वन माइनस ये हमारा हो जाएगा क्या, जो <clears throat> अल्फ़ा आया है, यहाँ पे वैल्यू पुट कर देंगे तो के ए आ जाएगा हमारे पास one point eight six multiply ten की पावर फाइव, राइट। इस प्रकार से इस क्वेश्चन को हम सॉल्व कर लेंगे। दो क्वेश्चन और देखने हैं हमको एक्सरसाइज के। एक्सरसाइज का एक तो question number two point three two है, एक question number two point three three है। इसमें कह रहा है calculate the depression in freezing point, आ रहा है, यानी आपको डेल्टा टी एफ कैलकुलेट करना है इसके अंदर, आ रहा है, ऑफ वाटर, वाटर का डेल्टा टी एफ कैलकुलेट करना है। जब 10 ग्राम जो ये हमारे पास क्या है एसिड दे रखा है, इसको ऐड किया जाता है 250 ग्राम वाटर में। अब क्योंकि वाटर में ऐड कर रहे हो तो हमारा डिसोसिएशन होगा, के ए दे रखा है, के एफ दे रखा है। अब डब्लू टू है, एम टू है, डब्लू वन है। डब्लू टू दस ग्राम है, एम टू मेरा, अब इसका इसका निकाल लेंगे पूरे का, ठीक है ना, M two one twenty two point five निकाल लेंगे फॉर, क्योंकि सब चीज़ दे रखी है तो सब निकाल लेंगे। डब्लू वन मेरा दो सौ पचास ग्राम है। मोलैलिटी यहाँ से निकाल लेंगे हम, मोलैलिटी होती है W two into thousand upon M two into W one. यहाँ से मोलैलिटी आ गई मेरी ये। अब क्योंकि मोलैलिटी मेरी आ गई, देखो सबसे पहले तो ये देखो calculate the depression in freezing point. Depression in freezing point का मतलब है हमें डेल्टा टी एफ कैलकुलेट करना है, वो आएगा मेरा I into K F into M से। यदि मेरे आई हो, के एफ हो और एम हो। अब के एफ तो मुझे दे रखा है, ये दे रखा, ठीक है ना, एम मैं यहाँ से निकाल के लिए आया। अब मुझे चाहिए आई। आई कैसे आएगी, आई आएगी के, उसके लिए हमें के ए दे रखा है और सी दे रखी है, सी यहाँ से मतलब ये, ठीक है। तो अल्फ़ा का फॉर्मूला लगा लेंगे रूट के अपॉन सी। तो के हमारे पास क्या है, दे रखा है, और ये जो हमारे पास एम आई है वो इतनी आई है, ठीक है ना, वैल्यू पुट करके और हमारे पास अल्फ़ा इतना आ जाएगा। अब मैं क्या है डिसोसिएशन में निकाल दूंगा, आई होता है वन प्लस अल्फ़ा, ठीक है, और वन प्लस अल्फ़ा हो जाएगा मेरा ये। अब मेरे पास आई भी आ गया। अब मुझे क्योंकि डेल्टा टी एफ निकालना है और क्योंकि आई इंटू के एफ एम, यही फार्मूला क्यों लगेगा, क्योंकि यहाँ पर डिसोसिएशन हुआ है, ठीक है ना, तो आई आना ज़रूरी है। आई है, के एफ है और एम है, तीनों की मल्टीप्लाई करके हमारे पास डेल्टा टी एफ आ जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स फाइव के। एक तो आपको ये फॉर्म ये क्वेश्चन करना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट।
एक हमारे पास एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है टू पॉइंट थ्री थ्री, जिसमें ninety five, nineteen point five gram C H two F C W H is dissolve in five hundred gram of water, यानी अब यहाँ पर भी डिसोसिएशन का ही केस है। तो डब्ल्यू टू दे दिया नाइनटीन पॉइंट फाइव ग्राम, ठीक है ना, और डब्ल्यू वन दे दिया पाँच सौ ग्राम, यानी सॉल्यूट का मास सॉल्वेंट का मास, ठीक है ना। के एफ पानी के लिए वन पॉइंट एट सिक्स होता है, नहीं भी दे रखा हो तो पेपर में देगा, अब नहीं दे रखा हो तो पेपर में हंड्रेड परसेंट देगा। वैसे ही वाटर के लिए के एफ होता है one point eight six. Delta T F दे रखा है उसने एक डिग्री सेल्सियस, एक डिग्री सेल्सियस, ठीक है ना। डेल्टा टी एफ जो चेंज है वो हम जो चाहे एक, एक डिग्री सेल्सियस बढ़ रहा हो, ठीक है ना, चाहे एक डिग्री का एक केल्विन बढ़ रहा हो, तो चेंज हमारा वही आएगा। तो एम टू यहाँ से निकाल लेंगे, K F into W two into thousand upon delta T F into W one, हम वही फॉर्मूला लगा देंगे हमारे डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट का, तो एम टू निकाल लेंगे। यानी यहाँ से हमने निकाल लिया क्या, abnormal molar mass. Normal molar mass फॉर्मूले से निकाल लेंगे, नॉर्मल molar mass छिहत्तर आया, नॉर्मल अपॉन एबनॉर्मल कितना आ जाएगा मेरे पास, आई की value one point zero seven five three, ठीक है ना। सबसे पहले तो इसमें क्या है, कह रहा है calculate van't Hoff factor, I calculate करना है। आई के लिए चाहिए आपको क्या है, अल्फा, ओ आई हमें आई आई के लिए चाहिए आपके पास नॉर्मल molar mass और एबनॉर्मल, नॉर्मल है एबनॉर्मल में आई हमारे पास आ गया। फिर कह रहा है ये हमारे पास डिसोसिएशन कांस्टेंट निकालना, के निकालना है, ठीक है ना। जब के आपको निकालना है तो उसके लिए चाहिए आपको जो के का फॉर्मूला होता है वो C alpha square upon one minus alpha होता है। तो आई मैंने निकाल ली, यहाँ से मैं अल्फ़ा निकाल लूँगा क्योंकि फॉर्मूला होता है आई माइनस वन, अल्फ़ा आ गया मेरा, तो K equal to C alpha square upon one minus alpha हो गया। तो के मेरा मेरे पास क्या है, वैल्यू पुट कर दूंगा तो के मेरे पास इतना आ जाएगा। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है टू पॉइंट थ्री थ्री, यानी इसमें हमें क्या है निकालना था van't Hoff factor I. I के लिए क्या है, उसको पानी, उसको इतने ग्राम इसको पानी में डाला, इतने पानी में, ठीक है, तो डिप्रेशन फ्रीजिंग पॉइंट वाटर इतना ऑब्जर्व हुआ, तो समझ लो वहाँ से हमें उसका molar mass तो चेंज होगा ही, पहला कुछ और होगा क्योंकि पानी में डालने पर चेंज होगा, तो मोल, abnormal molar mass निकाल लेंगे। नॉर्मल पता होता है, फॉर्मूले से निकल जाएगा, आई की वैल्यू आ जाएगी, आई से अल्फ़ा निकल लेंगे और अल्फ़ा की वैल्यू के जो मैंने बताया था C alpha square one minus alpha, value put करके के हमारे पास आ जाएगा। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक और क्वेश्चन है हमारे पास two point four zero, exercise का है, N C R T six sixty two page पर है, यानी एक्सरसाइज का टू पॉइंट फोर जीरो क्वेश्चन है। उसके अंदर determine the amount of C A C L two, यानी आपको डब्ल्यू टू कैलकुलेट करना है। आ रहा है नहीं, क्या कैलकुलेट करना है, डब्ल्यू टू। सबसे पहले से ध्यान रख लो सी ए सी एल टू है, यानी कोई इलेक्ट्रोलाइट है, पानी में डाला है, राइट, तो डिसोसिएशन होगा, डिसोसिएशन आई, आई वाला फैक्टर आना जरूरी है, ठीक है ना। molar mass पता ही है आपको, dissolve in two point five litre of water, volume भी दे रखा है, that of osmotic pressure of इतना ऑस्मोटिक प्रेशर भी दे रखा है zero point seven five eight atmosphere at twenty seven degree Celsius. तो डब्लू कैलकुलेट करना है, तो मैंने लिख दिया डब्लू क्या है, तो फिर क्या है molar mass of C A C L two M two कितना आ जाएगा एक सौ ग्यारह ग्राम पर मोल जब निकालेंगे, कैल्शियम का चालीस होता है और क्लोरीन का थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, उसमें मल्टीप्लाई कर देंगे दुगने की। वॉल्यूम टू पॉइंट फाइव लीटर है, pi zero point seven five eight M है, टेम्परेचर सत्ताईस डिग्री सेल्सियस है, केल्विन में चेंज कर लेंगे। वॉल्यूम और टेम्परेचर को इनमें ध्यान देना है, वॉल्यूम हमेशा लीटर में, टेम्परेचर हमेशा केल्विन में। आई मुझे दे रखा है और आई की वैल्यू क्योंकि हमें ऑस्मोटिक प्रेशर एटमॉस्फेयर में दे रखा है तो आर की value zero point zero eight two one होती है। फॉर्मूला एस्मोटिक प्रेशर का यूज करेंगे, आई वाला फैक्टर लाना ज़रूरी है क्योंकि सी ए सी एल टू है। फॉर्मूला यूज करा, यहाँ पे वैल्यू पुट कर दी पाई की और सबकी वैल्यू पुट कर दी, तो यहाँ से डब्ल्यू टू हमने कैलकुलेट कर लिया। जब डब्ल्यू टू कैलकुलेट करेंगे तो इन तीनों की मल्टीप्लाई हो जाएगी, यानी जीरो पॉइंट सेवन फाइव एक सौ ग्यारह और गुणा टू पॉइंट फाइव और डिवाइड इसका हो जाएगा टू पॉइंट फोर सेवन इनका और इसका। जब सबको डिवाइड कर देंगे तो डब्ल्यू टू मेरे पास इतने ग्राम आ जाएगा। इस ग्राम को मोल में चेंज कर लेंगे, यानी given mass upon molar mass, given mass इतना है, molar mass C A C L two का इतना है, तो इतने मोल आ जाएंगे सी ए सी एल टू के। यही हमारा एक आंसर है। तो ये भी हमारा क्या है, abnormal molar mass से ही क्वेश्चन था। एक हमारा लास्ट क्वेश्चन है टू पॉइंट फोर वन, ठीक है ना, एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है। इसमें हमें ऑस्मोटिक प्रेशर डिटरमाइन करना है। आपकी बात तो सीधा सीधा पाई डिटरमाइन करना है, ठीक है ना। डब्ल्यू टू पच्चीस मिलीग्राम दे रखा है, मिलीग्राम को ग्राम में चेंज कर लोगे। एम टू क्योंकि के टू एस ओ फोर है तो के टू एस ओ फोर का के का कितना होता है थर्टी नाइन गुणा दो, एस का बत्तीस होता है और एक ऑक्सीजन का सोलह है तो चार का चौंसठ हो जाएगा, सब मल्टीप्लाई डिवाइड करके वन वन सेवेंटी फोर आ जाएगा, ठीक है। वॉल्यूम टू पॉइंट फाइव लीटर है, टेम्परेचर पच्चीस डिग्री सेल्सियस है, तो किस में चेंज कर लेंगे केल्विन में। और आई की वैल्यू दे रखी है हमको, वो कह रहा है K two S O four complete dissociate हो रहा है, तो आई की वैल्यू जब डिसोसिएट होगा तो दो टू के प्लस और एस ओ फोर यानी टोटल तीन आयन आएंगे, दो आयन ये और एक आयन ये, तो आई की वैल्यू आ गई तीन। आर की वैल्यू इसके अंदर आपको दो तरीके से रख सकते हो, क्योंकि इसमें या तो या तो कोई कुछ बच्चे निकालेंगे बार में आर की value zero point zero eight three रखकर, और कुछ निकालेंगे zero point zero eight two one रखकर एटमॉस्फेयर में, तो आप दोनों से निकाल सकते हो। आपने क्या काम किया, आई सबकी वैल्यू रख दी, आई की वैल्यू थ्री रखी, इसका डब्ल्यू टू इतना रख दिया और आर की वैल्यू आपने बार में रख दी, temperature two ninety eight molar mass multiply by, तो पाई आ जाएगा मेरा बार में, बार में इतना आएगा। और आर की वैल्यू यदि आपने इतनी रख दी तो फिर आर आपका फाइव पॉइंट टू सेवन गुणा दस की पावर तीन आ जाएगा एटमॉस्फेयर। ये कंप्लीट हो गया हमारा abnormal molar mass. इसमें क्या है, एक तो न्यूमेरिकल, ये जो हमारे पास न्यूमेरिकल है ना, इन पे इन पे ज़्यादा फोकस करना है क्योंकि तीन नंबर का न्यूमेरिकल आएगा। और स्पेशली एक ये न्यूमेरिकल है two point four one, two point four zero, ठीक है ना, ये दोनों न्यूमेरिकल पूछ लिए जाते हैं।
दूसरा two point three two, two point three three, ठीक है। वैसे इसमें पाँच छः न्यूमेरिकल है, इन तीनों अब आप अच्छे से प्रैक्टिस करोगे तो ये न्यूमेरिकल्स आ जाएंगे, राइट। और फॉर्मूले ध्यान रखना कि कब अप्लाई करना है। Abnormal molar mass के फॉर्मूले जितने भी हैं वो तभी अप्लाई करने हैं जब हमारा कोई इलेक्ट्रोलाइट हो, ठीक है। यदि इलेक्ट्रोलाइट नहीं है तो फिर हमें क्या है, नॉर्मल फॉर्मूले आई को लाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। Okay, thanks.